Class 10 maths NCERT exercise 15.1 question number 19 इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। A child has a dice whose six faces shows the letter as given below. एक बच्चा है, उसके पास एक डाइस है, वहाँ पर वन टू थ्री ये नंबर्स ना लिख के लेटर्स लिखे हुए हैं, ठीक है। ए है, बी है, सी डी ई ए, इस तरह लिखा हुआ है। डाइस को एक बार फेंका जा रहा है, क्या Probability है कि इसमें पहला पूछ रहा है कि ए आने की, तो पहले हम टोटल निकाल लेते हैं। टोटल कितना आ सकता है, कितने लेटर्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो टोटल हमारा सिक्स है। वैसे भी दिया हुआ है सिक्स फेसेस, तो ऐसे भी समझ सकते हो टोटल हमारे क्या आ सकते हैं, इनमें से कोई सा भी सिक्स आ सकते हैं। ए की Probability बतानी है, तो देखो ए दो जगह बना है, दो फेसेस पे ए लिखा हुआ है, एक यहाँ लिखा हुआ है, एक यहाँ लिखा हुआ है। तो Probability जब हम निकालेंगे तो ए हमारा दो है तो इसलिए टू लिखेंगे, और टोटल हमारा सिक्स है तो वन बाई थ्री आंसर हो गया। सेकेंड है D के निकलने की क्या Probability है, तो भाई D तो देखो यहाँ पर एक ही तो है, तो इसकी Probability क्या हो जाएगी वन, और टोटल हमारा सिक्स है तो वन बाई सिक्स हो गया। अब यहाँ से आप ये भी देख सकते हो कि ए निकलने की Probability वन बाई थ्री है और D निकलने की वन बाई सिक्स है, यानी इसकी वैल्यू बड़ी है, और बड़ी इसलिए है क्योंकि दो फेसेस पे ए है, ए के निकलने की चांस यानी ए के आने की चांस ज़्यादा है। और भी क्वेश्चन के सॉल्यूशंस की वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Chapterwise Playlist का लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके देख सकते हो। Okay, thank you.